और आज देव दिवाली है आज काशी में गंगा नदी के तट पर हजारों दीपक जलाए गए है गंगा नदी का तट 10 लाख दियों से इस वक्त जगमक भोता हुआ दिखाईते रहा है देव दिपावली के लिए काशी को भव्वे तरीके से सजाया गया है मानिता तो ये है कि राक्षा त्रिपुरा सुरका वद होने के बाद खुशी में जो सभी देवता हैं वो उतर कर धर्टी पे आज की दिन कहा जाता है कि सभी देवता काशी नगरी में आते हैं और दिवाली मनाते हैं इसलिए इसका नाम है देव दीपावली और ऐसे में ये भवे तस्वीरे वहाँ से सामने आई हैं किस तरीके से गंगा तट पर सभी लोग इस वक्त मौके पर मौझूद हैं और भवे तरीके से देव दीपावली मनाई जा रही है क्योंकि ये कहा जाता है कि राक्षर से तृपुरा सुर का वद किया था आजी के दिन कई सारे लोग वहाँ पर इस वक्त मौझूद हैं और साथ-साथ पूरी तैयारी के साथ आज काशी में ये देव दीवाली मनाई जा रही है और काशी के हर घाट में हजारों और लाखों दिये एक साथ जगमगा पर तो ये परंपरा है जो कि पिछले कई दश्यकों से चलती आ रही है और इसी परंपरा को आगे बढ़ाते हुए हर साल ये देव दिपावली जो की और ज़दा भव्वे होते हुए नजर आती है ये तस्वीर सीधे तौर पर हम आपको दिखा रहे हैं गंगा के घाटों से ये तस्वीर जिसे देखने के लिए दूर दूर से शृद्धालू यहां पर पहुंचते हैं हाला कि खुद बुक्यमंक्री योगी आधितनाथ पिश्रेकाई दिरों से तैयारियों का जायजा लेते हुए नजर आ रहे हैं तो केवल दिये जलते हुए नजर आ रहे हैं पूरा का पूरा काशी इसी तरीके से जगमक होता हुआ दिखाई दे रहा है और इस वक्त ये तस्वीरों की भावयता काशी के हर घाट की भावयता वहां की खुबसूर्ती आप इस वक्त टेलिविजन एटीवी स्प्रुन के जरीए पहसूस कर पा रहे हैं ये काशी का वो घाट है जहां पे आज के दिन लोग पोशिश करते हैं कि हम जाएं और देव दिवाली के मौके पर एक दिया गंगा में प्रवाहित जरूर करें हम इस खूबसूर्थी का हिस्सा जरूर बने और जो सरकार के स्थर पर जो तैयारिया की जाती है उसकी खूबसूर्थी तो इस वक्त देखते ही पर रही तूर दूर से लोग इस मही देव दीवाली को देखने आते है、 उसकी रौनक को देखने आते हैं, इसा उतसब में शामिल होने के लिए आते हैं क्योंकि दीवाली के ठीक 15 दिन बाद देव दीवाली मनाई जाती है और कहा जाता है कि आज ही के दिन तृपूरासुर का संहार किया था देवताओं ने और इसी वज़ा से देवताओं द्वारा देव दीवाली मनाई जाती है ऐसे में किस तरीके से वरांसी के जो गंगा घाट है उनको जगमक किया गया है दस लाग दिये आज यहाँ पर जलाए जाएंगे और उसकी भविता और फुपसूरती आप इन द्रिश्यों के जरीए देख सकते हैं किस तरीके से वहाँ पर साजो सज्जा की गई है दियों के जरीए स्वास्तिक का चिन बनाया गया है लेजर शो की तैयारिया वहाँ पर की गई है जिसके जरीए सभी भक्तगर वहाँ पर एकत्रत हो सकें और इस देव दीवाली में वो शिरकत कर सकें तो काशे का आज का दिन बेहत खास बेहत महत्पूर्ण मंत्र मुग्द कर देने वाली ये तस्वीरे सामने आ रही है चारों तरफ हर एक घाट जो है वो रोशन इस तरीके से होते हुए नजर आ रही है क्योंकि 10 लाख दिये इस वक्त जलते हुए नसर आ रहे हैं और इसके साथ ही योगी आधितनाथ जो की हर एक तयारियों पर खुद नसर बनाये रखे थे और ऐसे में इस तस्वीर के जरिये इस कारिकरेम के जरिये दूर दूर तक एक बड़ा संदेश देने की भी पूरी की पूरी कोशिश है कि किस तरीके से देवताओं का आगमन होता है और देवो के जरिए ही यहाँ पर दिपावली मनाई जाती है दिपावली जो की इस पर आपने देखा ओक्टूबर महिने में आई थी 24 ओक्टूबर को और उसके थी 15 दिन बाद ये देव दिपावली की तस्वीरे हम आपको दिखा रहे हैं काशी जो की पूरी तरीके से सच धच के तयार है और ऐसे में ये आलोकिक नजारा देखने के लिए दूर दूर से भक्त जन खिचे चले आते हैं तो पहचान है इस पूरे प्रदेश की यानि उत्रप्रदेश की धार्मिक नगरी के तौर पर और यही वज़ा है कि आयुध्या का दिपूस्था हो या फर काशी का ये देव दिवाली दोनों की अपनी खूपसूर्थी है अपनी साजो सज्जावट है और यही वज़ा है कि इस बार तो आपने देखा देश की प्रदान मंत्री भी अयोध्या पहुंचे हुए थे 2020 का वो भी एक वक्त था जब इसी देव दिवाली के मौके पर जब पी एम पहुंचे तो मंत्र मुख्द हो गए इस खूपसूर्थी को देखकर वहां के लोगों के पहुंचने के सिलसले को देखकर कि कितना मन में अगाद प्रेम है इस जगा को लेकर काशी में बहती हुई गंगा की धारा को लेकर जब लोग आ रही है और एक दिया जला रहे है और यही वज़ए कि उनके लिए जो तयारिया की गई थी पूरे गंगा घाट चारों तरफ को गूमते हुए इंतबाम घाटों को देखते हुए आगे बढ़ रहे थे कि किस तरीके से हरे घाट को दिय की से सजात क्या गया है गंगा आरती भी यहां पर होगी